Hello everyone, welcome to Profound Education. आज के इस वीडियो में हम इनइक्वालिटी के लिए प्रोग्रेस थ्री देखेंगे एंड ये प्रोग्रेस थ्री है इनइक्वालिटी चैप्टर की। एंड अभी तक में हमने जितने भी क्वेश्चंस किए टू वेरिएबल्स वाले लीनियर इनइक्वालिटी के, वो इस प्रोग्रेस के अंदर हम और भी क्या-क्या तरीके से क्वेश्चंस हमें आते हैं वो देखने वाले हैं। सो स्टार्ट करते हैं। Draw the graph of the following inequalities with the solution set. आपको इन Inequalities के लिए ग्राफ ड्रॉ करना है और सॉल्यूशन सेट फाइंड आउट करना है। सो, सबसे पहले आपको दिख रहा होगा तो ये है x minus y greater than equals to minus three, two x plus three y less than equals to six, y less than two x and x less than equals to minus का टू एंड लास्ट है हमारे पास फोर ग्रेटर देन टू। तो यहाँ पर ये आपका ये भी एक लीनियर इनइक्वालिटी है, लेकिन इस तरीके से आपको गिवन है कि x की वैल्यू जो है वो माइनस टू भी है और x की वैल्यू सारी छोटी होंगी माइनस टू से, तो इसको भी हमें प्लॉट करना है। तो क्वेश्चन नंबर वन है हमारे पास x minus y greater than equals to minus three. So इसके लिए आपको लीनियर इक्वालिटी गिवन है। सबसे पहला स्टेप जो है वो इस इनइक्वालिटी को रिप्लेस करना होगा इक्वल्स टू में और फाइंड आउट करने होंगे पॉइंट्स ताकि हम उसे प्लॉट कर सकें ग्राफ पर। सो, यहाँ पर इस इक्वेशन को मैं इस तरीके से लिख सकती हूँ या इस तरीके से। आप एक वेरिएबल को लेफ्ट हैंड साइड रहने दीजिए एंड बाकियों को राइट हैंड साइड ले आइए। तो यहाँ पर मैंने x के लिए ये इक्वेशन बनी, y के लिए ये इक्वेशन बनी। आप किसी भी इक्वेशन का यूज़ कर सकते हैं, ऐसा बिल्कुल नहीं है कि इससे अलग वैल्यूज़ मिलेंगी, इससे अलग वैल्यूज़ मिलेंगी, दोनों के लिए सेम ही वैल्यूज़ आपको मिलेंगी क्योंकि सेम ही इक्वेशन है, सिर्फ लिखने का तरीका अलग है। सो, पहले अगर मैं देखूं, अगर मैं x की जगह यहाँ पर y पुट करती हूँ, ज़ीरो पुट करती हूँ x की जगह पर, यहाँ पर ज़ीरो पुट किया तो मेरी y की वैल्यू क्या हो सकती है, ये माइनस थ्री यहाँ जाएगा तो पॉजिटिव का थ्री हो जाएगा, तो मेरी वैल्यू हो गई पॉजिटिव का थ्री। एंड यहीं पर आप ज़ीरो पुट करेंगे तो आपको क्या मिला, y का वैल्यू थ्री मिला। तो यही हमने पॉइंट फाइंड आउट कर लिए है पहला। सेकेंड है, अगर हम x की वैल्यू माइनस थ्री रखते हैं तो मेरे को y की वैल्यू मिलेगी minus three plus three zero. So ये मेरा सेकेंड पॉइंट हो गया है। अब इसे प्लॉट कर लेते हैं ग्राफ पर। यहाँ पर मैंने ये ग्राफ ड्रॉ किया है, वन वन के लिए साइज लिया है एक एक सेंटीमीटर का। अब सबसे पहला है ज़ीरो वन, तो ज़ीरो पर आएंगे ओरिजिन पर और y एलिमेंट पर थ्री, तो थ्री के लिए y एक्सिस यहाँ पॉजिटिव होता है तो हम यहाँ सर्कल कर देंगे और डॉट कर देंगे उस वैल्यू के लिए। अब अगला है माइनस थ्री एक्स पर। एक्स पर माइनस थ्री होता है लेफ्ट हैंड साइड, तो यहाँ हम जाएंगे एंड वाई तो ज़ीरो ही है, तो ऊपर या नीचे कहीं नहीं जाना है, इसी एक्स पर ही इसकी वैल्यू हमें फाइंड आउट करके मिल जाएगी। तो ये सर्कल करके मुझे वैल्यू मिल गई है इस सेकेंड पॉइंट के लिए। तो, अ, यहाँ पर ये दो पॉइंट्स को हम कनेक्ट कर लेंगे तो ये इक्वेशन की लाइन आपको मिल गई। अब हमें चेक करना है कि इसका सॉल्यूशन सेट इस तरफ होगा या इस तरफ होगा। तो उसके लिए मैंने आपको बताया था कि इस रीजन का एक पॉइंट ले लीजिए या इस रीजन का एक पॉइंट ले लीजिए और वेरीफाई कीजिए कि क्या वो सेटिस्फाई कर रहा है गिवन इनइक्वालिटी को। तो सबसे पहले मैंने यहाँ पर देखा कि ये इनइक्वालिटी ओरिजिन से होकर नहीं जा रही है इसकी लाइन, तो यहाँ पर मैं इस रीजन का ये पॉइंट वेरीफाई करूँगी जो ओरिजिन लेकर। तो टेस्ट पॉइंट मैंने यहाँ लिया है zero zero. So now we use the test point zero zero. Test point हम ज़ीरो ज़ीरो यूज़ कर रहे हैं एंड इस पॉइंट पर हमें चेक करना है कि इस इनइक्वालिटी के लिए जो लाइन आपको मिली है उसका रीजन इस तरफ सॉल्यूशन सेट होगा या इस तरफ होगा। सो, इसके लिए मैंने ज़ीरो ज़ीरो पुट करा इक्वेशन के अंदर एक्स और वाई की जगह पर। अब आपने चेक करना है कि क्या जो वैल्यू आपको ज़ीरो मिली है वो बड़ी होती है माइनस थ्री से। अगर आप एक नंबर लाइन में देखेंगे तो ज़ीरो आता है सेंटर में और लेफ्ट हैंड साइड में होती है negative values, right hand side में होती है पॉजिटिव वैल्यूज़। तो आपकी माइनस थ्री वैल्यू जो है वो छोटी होती है ज़ीरो से, या आप कह सकते हैं ज़ीरो बड़ा होता है माइनस थ्री से। तो ये मेरा ट्रू हो गया। ट्रू हो गया तो मतलब इस लाइन के लिए सॉल्यूशन सेट इस तरफ होगा। तो इसलिए मैंने इंडिकेट किया हुआ है एरोज को इस तरफ। सो, ऐसे आपने सॉल्यूशन सेट फाइंड आउट कर लेना है एंड इसको फिर आप शेड कर सकते हैं एंड में। थोड़ा सही से आपको शेड करना होगा, वो मैंने थोड़ा इस, इस टाइम पे थोड़ा अलग सा शेड ये हो गया। तो इस लाइन के इधर वाला पार्ट आपका सॉल्यूशन सेट होगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगले क्वेश्चन से पहले जो ये जितने भी क्वेश्चंस हैं ये सेम ही क्वेश्चंस हैं एंड अभी तक में हमने जितने एग्जाम्पल्स कवर किए तो आप देखेंगे कि आप इनको करने में सक्षम होंगे, मतलब आप इन क्वेश्चंस को कर पाएंगे। तो अगर आपको फिर भी कोई डाउट है इन क्वेश्चंस को करने में तो आप हमें कमेंट कर सकते हैं या हमें टेलीग्राम में मैसेज कर सकते हैं। लेकिन ये चीज़ ज़रूर आप करके देखें क्योंकि कॉन्फिडेंस इससे ही डेवलप होता है कि मेरे कॉन्सेप्ट्स क्लियर हो गए हैं तो मैं हर एक क्वेश्चन को, चाहे वो कैसा भी क्वेश्चन गिवन हो, उस कॉन्सेप्ट से रिलेटेड मैं उसे करने में एबल हूँ। तो मतलब ये हमें वेरीफाई करके तभी पता चलेगा जब आप इन क्वेश्चंस को करके देख पाएंगे। तो अभी के लिए मैंने इनका सॉल्यूशन आपको नहीं दिया इस वीडियो में, तो आप ये क्वेश्चंस खुद करके मुझे ज़रूर बताएं। अगला क्वेश्चन देखते हैं इसका। यहाँ पर ये क्वेश्चन है, for each of the question 6 to 7 draw the graph of the following inequalities on the same graph. Same graph पर Inequalities को आपने ड्रॉ करना है। तो सबसे पहला सिक्स पार्ट है और सेवेंथ है। सिक्स में आपको चार इक्वेशंस गिवन है, सेवेंथ में भी चार इक्वेशंस गिवन है। सबसे पहले सिक्स सॉल्व कर लेते हैं। इसके लिए पॉइंट्स फाइंड आउट करने होंगे, लेकिन इनइक्वालिटी को रिप्लेस करना होगा हर एक के लिए। तो मैंने यहाँ पर इन तीनों के लिए पॉइंट्स फाइंड आउट कर लिए। तो यहाँ पर मैंने चार, अ, तीन जो भी इक्वेशन आपको गिवन है उनके लिए पॉइंट्स फाइंड आउट किए हैं, आप देख सकते हैं। यहाँ पर मैं 2 की जगह पर पुट कर रही हूँ, सॉरी एक्स की जगह पर पुट कर रही हूँ 3, तो ये 3 टू ज़ सिक्स हो जाएगा, 10 माइनस सिक्स होगा 4, तो वाई की वैल्यू मुझे यहाँ से मिली 4। ऐसे ही मैंने ये पॉइंट भी फाइंड आउट किया है और बाकी के जो दो इक्वेशंस हैं उनके लिए भी पॉइंट्स फाइंड आउट कर लिया है। अब यहाँ पर अगर आप देखेंगे जो ये 5 इक्वेशंस हैं, ये 5 इक्वेशंस हैं और ये 4 इक्वेशंस हैं। यहाँ पर इन तीनों के लिए तो हमने पॉइंट्स फाइंड आउट कर लिए हैं, सिर्फ इन दो इक्वेशंस का क्या मतलब है ये मैं आपको बताती हूँ। x की वैल्यू हमेशा बड़ी होगी 0 से और y की वैल्यू भी बड़ी होगी 0 से। ये आपको इससे समझ में आ रहा है, ये इनइक्वालिटी यही कह रही है कि x की जो भी वैल्यू होगी वो 0 से बड़ी होगी और y की वैल्यू भी 0 से बड़ी होगी। इसको कहते हैं नॉन नेगेटिविटी का केस। मतलब आपका जो ग्राफ होगा, जो कि मैंने यहाँ पर ड्रॉ किया है, इसके लिए जो भी रीजन होगा वो यहाँ पॉजिटिव एक्स और वाई पॉजिटिव के केस में मिलना चाहिए। तो एक्स के लिए जो पॉजिटिव मतलब 0 से बड़ी वैल्यू सारी ये वैल्यूज होती हैं एंड वाई के लिए 0 से बड़ी वैल्यू सारी ये वैल्यूज होती है। तो एरिया मेरा ये रहा। तो इसको कहते हैं नॉन नेगेटिविटी, मतलब नेगेटिविटी नहीं होनी चाहिए, नेगेटिव वैल्यूज नहीं मिलनी चाहिए। तो नेगेटिव रीजन नहीं होना चाहिए, मतलब कि इस एरिया तक ही हम बाउंड हैं, बाउंडेड हैं कि इसके लिए रीजन फाइंड आउट जो हमें करना होगा। तो लेफ्ट हैंड साइड या नीचे बिलो या हमें इस तरीके से नहीं करना है, आपको सिर्फ इसी रीजन तक के लिए ही फाइंड आउट करना है। सो प्लॉट कर लेते हैं इन पॉइंट्स को। 3 पर 4, तो x की वैल्यू जब 3 है तो हमारी y की वैल्यू हो गई 4, तो इसके लिए मैंने ये 3 पर यहाँ ये रहा 4 वैल्यू। देन अगर y की x की वैल्यू 4 है तो y की वैल्यू 2, तो ये दूसरा पॉइंट। तो इसलिए दोनों पॉइंट्स मैंने कनेक्ट करके ये लाइन की इक्वेशन बन गई है पहली।
ऐसे ही सेकेंड दो जो और इक्वेशंस हैं उनको भी मैंने प्लॉट कर लिया है। तो ये इक्वेशंस के लिए आपको इस तरीके से लाइंस मिलेंगी। अब हमें कॉमन रीजन फाइंड आउट करना है कि कॉमन रीजन क्या होगा। तो उससे पहले कि जो आपका इनइक्वालिटी तीन आपको गिवन है उस पर सेटिस्फाई किस रीजन के लिए वैल्यू कर रही है वो हमें चेक करना होगा। तो वो चेक कर लेते हैं। यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो ज़ीरो ज़ीरो हम पुट कर सकते हैं ओरिजिन, क्योंकि ना ही ये लाइन में से तीनों में से कोई भी लाइन ओरिजिन से होकर नहीं जा रही है, तो हम ओरिजिन पुट कर सकते हैं। सो ओरिजिन पुट करके चेक कर लेते हैं। तो यहाँ पर मैं ओरिजिन पुट करने जा रही हूँ, तो ये चीज़ मैंने अभी यहाँ पर दिखाई नहीं है। तो अगर आप देखेंगे कि अगर मैं यहाँ पर ज़ीरो ज़ीरो पुट करती हूँ तो ज़ीरो ग्रेटर देन टेन आएगा, तो इसका मतलब ये फॉल्स हो गया, ज़ीरो बड़ा नहीं हो सकता टेन से, तो ये फॉल्स हुआ, मतलब इसकी डायरेक्शन ओरिजिन की तरफ नहीं है। एंड इसके लिए ज़ीरो पुट करेंगे तो ज़ीरो ही आएगा पूरा, एंड ग्रेटर देन ट्वेल्व, तो ये भी फॉल्स हो जाएगा एंड ये भी फॉल्स हो जाएगा। तो तीनों के लिए आपको फॉल्स मिलेंगी वैल्यूज़, तो तीनों के लिए फॉल्स हो गया। तो ओरिजिन की तरफ हमें रीजन इंडिकेट नहीं करना है, तो कहाँ करना होगा, उसके अपोजिट। यहाँ ओरिजिन है तो इस लाइन के लिए भी जो होगा इंडिकेट वो इस तरफ ही होगा, एंड इस लाइन के लिए भी, एंड सेम इस लाइन के लिए भी। अगर आप देखेंगे तो तीन के लिए कॉमन लाइन ये आपको रीजन दे रही है, तो ये मेरा कॉमन रीजन हो गया जो इन सिस्टम ऑफ लीनियर Inequalities के लिए सॉल्यूशन है। तो ऐसे आपने इसको शेड कर देना है। तो फ्रेंड्स ऐसे मैंने फाइंड आउट कर लिया इसका सॉल्यूशन और इतना ही आपने करना है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर सेवेंथ ये है, आपको ये भी जो बाकी के दो इक्वेशंस थी वो भी नॉन नेगेटिविटी, मतलब जो सॉल्यूशन होगा वो इस तरफ ही होगा ग्राफ के पॉजिटिव साइड। तो यहाँ पर मैंने फाइंड आउट किया है पॉइंट्स, इनको इक्वल्स टू में रख के, तो मेरी आई वैल्यूज़ ये। अब इनको प्लॉट कर लेंगे। प्लॉट किया है मैंने तो दो इक्वेशंस इस तरीके से आपको ग्राफ पर मिलेंगी। देन अब हम इस पर भी ज़ीरो ज़ीरो से सेटिस्फाई कर सकते हैं कि सेटिस्फाई कर रही है वैल्यू कि नहीं कर रही है। तो मैंने यहाँ पर ओरिजिन को चेक कर लिया पुट करके, तो आप देखेंगे कि ये zero less than equal to six आया, तो उसका मतलब ये ट्रू है एंड ये भी ट्रू है, तो दोनों ही आपको ट्रू मिल गए हैं। तो हमारा जो सॉल्यूशन होगा वो ग्राफ ओरिजिन की तरफ होगा। तो ओरिजिन की तरफ होगा तो हम उसको इंडिकेट कर देते हैं। तो यहाँ पर मैंने ये इंडिकेट कर लिया है ओरिजिन की तरफ रहेगा सॉल्यूशन। तो लाइन के लिए जो कॉमन रीजन आपको मिलेगा इंडिकेट करने के बाद वो ये होगा, जहाँ पर आपको दोनों लाइन के लिए जो इंडिकेट हमने एरो से किया हुआ है वो दिखेगा कि ये वाला पार्ट कॉमन है। देखिए यहाँ पर ये इस लाइन के लिए यहाँ इंडिकेट कर रहा था एंड सेकेंड लाइन के लिए ये यहाँ भी इंडिकेट कर रहा था, उसका मतलब ये इसका कॉमन रीजन है। तो ऐसे हमने फाइंड आउट कर लिया सॉल्यूशन। अगर आपको किसी भी क्वेश्चन में कोई भी डाउट है तो आप हमें बेझिझक कमेंट कर सकते हैं और हमें टेलीग्राम, टेलीग्राम ग्रुप में हमसे जुड़ सकते हैं ताकि मैं आपके जितने भी क्वेरीज हैं उनका आंसर कर पाऊँ।
अगर आपको हमारी वीडियोस पसंद आई है तो लाइक करें, हमारी आगे आने वाली वीडियोस में अपडेट रहने के लिए सब्सक्राइब करें और दोस्तों अगर आपके कुछ सजेशंस हैं तो हमें कमेंट करें। Thank you.